जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। मैं पंडित आशीष शर्मा। आज के इस वीडियो में हम विस्तार से बात करेंगे कि शनि देव का राशि परिवर्तन जो होने वाला है उसका आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यह वीडियो चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मीन राशि वालों के लिए शनि देव जो 29 अप्रैल 2022 को राशि परिवर्तन करेंगे। शनिदेव अब तक चल रहे थे मकर राशि में, आपकी राशि से लाभ भाव के अंदर। अब ये ग्रह 29 अप्रैल को राशि परिवर्तन करके राशि से द्वादश में पहुंच जाएंगे। 4 जून 2022 को शनिदेव वक्री होंगे। शनिदेव वक्री होकर वापस लौटेंगे मकर राशि के अंदर 12 जुलाई 2022 को। इसका मतलब है शनिदेव का ये परिवर्तन बहुत स्पीडली हो रहा है। ये शनि बड़े स्लो प्लेनेट हैं, लेकिन एक ऐसा ग्रह है जो धीमे स्वभाव का हो लेकिन जल्दी से राशि परिवर्तन करे, वक्री हो जाए और वापस वापस आ जाए फिर से उसी राशि के अंदर, तो ऐसा ग्रह अतिचारी ग्रह होता है। ऐसा ग्रह स्वभाव से अच्छे फल देने वाला नहीं होता, क्योंकि उस ग्रह को स्वयं नहीं पता होता कि उसको कहाँ कितने समय के लिए विचरण करना है। कि पहले तो वो ग्रह मकर में था, मकर से कुंभ में गया, एक महीने चार दिन के बाद वो वक्री हो गया, यानी उसकी गति जो सीधी चल रही थी, जो काम उसने सेटअप करने शुरू कर दिए, जो काम उसने बनाने शुरू कर दिए, जो वहाँ बारहवें घर में बैठकर वो योजना कुछ बनाता, उससे पहले ही वो ग्रह वक्री हो गया कि उसको ऑर्डर आ गई कि तुम वापस चलो, तुम वापस उसी जगह जाओ जहाँ से आए हो। यानी लाभ का मालिक पहले भी लाभ में था और बाद में भी लाभ में आएगा, एक बात। लेकिन कुछ समय के लिए वो लाभ आपके द्वादश भाव में पहुंचा। यानी अगर हम कहें द्वादश का मालिक द्वादश में, तो एकादश का मालिक भी तो द्वादश में है, कि लाभ का मालिक व्यय स्थान पर गया, द्वादश का मालिक द्वादश में गया। कि भैया शॉर्ट पीरियड में अगर कुछ काम मिल रहा है, शॉर्ट समय के लिए कुछ योजना मिल रही है, तो उसमें हाथ डालना ठीक रहेगा। कुछ इन्वेस्टमेंट शॉर्ट इन्वेस्टमेंट है, कर लो कि बारहवें घर में प्लेनेट गया, आपने वहां जाके इन्वेस्टमेंट कर दिया, उस इन्वेस्टमेंट से आपको थोड़े समय के लिए लाभ हुआ, बस उसको वहीं पे लाभ लेके ख़त्म कर दो, उसमें और पैसा मत फंसाओ।
कभी-कभी क्या होता है, व्यक्ति ने कोई पैसा लगाया, उसको फायदा हो गया, उसने और पैसा लगा दिया, फिर क्या हुआ, वो ग्रह वक्री हो गया। जो इन्वेस्टमेंट द्वादश में रहते हुए शनि पर किया था, अब वो द्वादश में ना होकर वक्री हो गया। तो ऐसे समय में व्यक्ति के पैसे भी फंस जाते हैं, व्यक्ति का इन्वेस्टमेंट फंस जाता है। तो यहाँ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है कि eleventh lord in eleventh house राशि का से एकादश में शनि मजबूत, द्वादश में भी मजबूत। थोड़े समय के लिए बड़ी यात्रा, थोड़े समय के लिए दूर की यात्रा, थोड़े समय के लिए विदेश यात्रा इसी योग से आती है। थोड़े समय के लिए बाहर के लोगों से जुड़े, काम किया, योजना बनाई, लाभ लिया और वहाँ से वापस आ गए। इसको ज़्यादा लंबे समय तक कोई काम मत करना। ऐसे समय में मैं लोगों से कहता हूँ कि भैया थोड़े समय, अगर ये ट्रांजिट 75 दिनों के लिए तो कोशिश यही करो कि शुरुआत के 35-40 दिन के अंदर ही अपना काम शुरू करो, ख़त्म करो, लाभ लो, उससे निकल जाओ। क्योंकि जब वापस शनि इलेवेंथ हाउस में आएगा तो वक्री होकर आएगा और पहले के मुकाबले मजबूत होगा, यानी लाभ के अवसर बाद में और अधिक बढ़ते दिखाई देंगे। कि शनि का वक्री होना अच्छा है मीन राशि वालों के लिए, क्योंकि eleventh lord in eleventh house with retrograde position के ये वक्री अवस्था में मजबूत होके आया है, यानी ये ग्रह कमजोर ना है, ना ये यहाँ कमजोर है, यहाँ ना ये यहाँ कमजोर है, लेकिन जब ये वक्री हो जाता है तो इसको प्रॉब्लम होती है, क्योंकि द्वादश भाव अच्छा भाव नहीं कहलाता। ये भाव इन्वेस्टमेंट, खर्च, आय से अधिक होने वाले खर्चे, जेल, अस्पताल, आश्रम, दवाई, डॉक्टर्स, इन पर खर्च कराने वाला होता है। तो जो लोग जॉब में हैं, जो लोग बिजनेस में हैं, उनको यदि कुछ चाहिए, कुछ नया ऐड हो जाए लाइफ में, तो उस समय हो सकता है। कभी-कभी कुछ लोग कंपनी के काम से बाहर चले जाते हैं, घर से दूर चले जाते हैं, विदेश चले जाते हैं, हवाई यात्रा कर लेते हैं, ऐसे ही बिजनेस वाले करते हैं। शॉर्ट पीरियड पे काम करने का एक समय है, क्योंकि आपके लिए सबसे पॉजिटिव क्या कि आपकी राशि का लॉर्ड बृहस्पति यहाँ पर 12 महीने के लिए हंस योग के साथ चलेगा। इसका मतलब है लाभ का मालिक, धन का मालिक, भाग्य का कारक, संतान का कारक, मान सम्मान का कारक, कर्म का कारक ग्रह बृहस्पति बहुत स्ट्रांग है। कोई भी प्रॉब्लम अगर आती भी है तो उसको ये झेलने में सक्षम है, उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने में सक्षम है, आपकी समस्याओं को सॉल्व करने में बृहस्पति सक्षम है। यानी शनि की वजह से अगर कुछ भी प्रॉब्लम थोड़ी होती भी है तो वो सॉर्ट आउट हो जाएगी।
तो कुल मिलाकर ट्रांजिट खराब नहीं है, लेकिन ट्रांजिट में देखना क्या है, किस चीज़ का इस गोचर में ध्यान रखना होगा, वो थोड़ा समझने की यहाँ आपको कोशिश करनी है। तो ये था मेरा आज का विषय कि शनि देव का राशि परिवर्तन होना, वक्री होना, थोड़े समय के लिए राशि में जाना कैसा होगा मीन राशि वालों के लिए। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।